सेह योग के अंडे केवल गरवती इस्तरिया अते हस्पताल विच दाखल मरीजानू देते जानगे होराले अंडे खरीदने मना सन देश्वासी युद्धकारन सरकार दी दिल जाननाल हिमायत कर रहे सन अते पूरा सहयोग दे रहे सन अंडेया सबंदी हुकम सुनके अपने कराविच पई अंडे हस्पतालानू पेट करनले अगले दिन लोकांदिया लम्मिया लैना लग्या सन थानवाद स्वय विश्वास वीमी सदी दौरान संसार दा सब्तों वद परसिद विज्यानी आइंस्टाइन जर्मनी विच परफैसर लगा हुया सी यहुदी होन करके जर्मनी दी सरकार ने उसनू इनना ते इननी तरह परेशान कीता क्यों जर्मनी चटके स्विच्जर लैंड चला गया ते उसने स्विच्जर लैंड दी नागरिकता लैले उस वल्लों स्विच्जर लैंड दी नागरिकता लैंड नू जर्मनी ने अपना अपमान समझया सो जदो जर्मनी दे बादशा कैसर दुजे ने आइंस्टाइन नू जर्मनी विच मुड़ प्रोफेसर लौन दी पेशकश किती, ता एक शर्त भी लाई कि आइंस्टाइन स्विट्जरलेंड दी नागरिकता त्याग देगा आइंस्टाइन ने बादशा कैसर दी एक शर्त दे जवाब विच दो शर्ता लाईयां कियो अपने यहुदी होन दे तत नू कदे नी लुकाएगा ते जित्थे वी पुछया गया उत्यो माननाल दसेगा कियो यहुदी है आइंस्टाइन दी धुजी शर्ते सी के स्विट्जरलेंड ने मुष्कल समे उसनू पना दित्थी सी ते अपना नागरिक बनाया सी सो उस्विट्जरलेंड दी नागरिकता कदी नी दियागेगा स्वय विश्वास्तो बिना किसे दा किदरे सन्मान नहीं हुनदा सो उसनू क्या के पहला जर्मनी ने मैंनू बदलनले मजबूर केता सी? हुन जर्मनी नू बदलना पहेगा. आइन्स्टाइन ने अपनिया शर्ता मनवाई या. तानवाद पक्का साथी उची वास्ट बुच्या ये पर्स किसना है? दूर बैठे वड़ी उमर देक बंदे ने विख्या अपनी जेप रोली कहा मेरा है कीस बूत है? स्वारी ने क्या इसविच क्रिशन दी तस्वीर है क्रिशन दी तस्वीर क्यों है? किसे होर दी जान तेरी अपनी क्यों ने? स्वारी ने क्या इस बहुत यादगारी तस्वीर है इस पर्स मेरे पिताने मैनू देता सी पहला इसविच मेरे माता पिता दी तस्वीर सी फिर मैं अपनी रखन लाग प्या फिर प्रेम का दी फिर पतनी दी फिर अपनी पुत्तर दे माता पिता चिलाना कर गई मैं वड़ा हो गया सा प्रेम का छट गई सी पतनी मर गई पुत्तर अपनी परिवार विच रुज गया जड़े नेडे सान वो दूर हो गया सान फिर मैं कृष्ण दी तस्वीर रखन लगपया इह हमेशा लई मेरा पक्का साथी है सारियां स्वारियां सुन रहे हैं कि ये कृष्ण तेरा पर्ख्या होया है हाँ एक कृष्ण हमेशा साथ देंदा है इह मेरा पक्का साथी है चेक करने क्या मैंनू वी एक पक्के साथी दी लोड़े तेनू पर्स देद ना, तू क्रिशन दीत स्वीर होर लेकी रखलें, इस क्रिशन नू मैं अपनी पर्स विच रखलेंदा हां इक क्रिशन पर्स विच सी, दो क्रिशन इक दूजी दे, सामने इक लोगते सान्द तानवाद संदेश खालसे नू साज के गुरुगुबिन सिंग ने, अनानदपुर साइब तो एक संदेश दिता सी आज तो मेरी प्यारी पेटा, सोनी जवानी ते चंगा शस्तर हुवीगा मेरी खुशी लेनी है, ता कसरत करो, गतका खेडो, कमर कसे करो कमजोरी एक गुना है, जिस लई खिमा नहीं कीता जा सकता कौम नू, देश नू तो अड़ी जवानी दी लोड है चंगी जवानी ओ है, जो कर्म करदयां परवान चड़े कौम नू, पवित्तर हिर्दयां, स्वच दिमागां, बहादरी राध्यां, ते किर्थी हत्थां दी उडीक है सिर उच्चा करके टोरो, पै मुक जाएगा टोरंदा निश्चा करोगे, निशाने जाग पैनगे डर उड़ गया, ता मौत भी अनांद जापेगे सिदक अते सिरड़ दी लोड है, एखलाक दी बुलंदी वाज्जा मार रही है तुसी थोड़े नहीं, तुसी सोमेदी नयाई हो, इकठे होके वगोगे, ता द्रियाविच हडा जाएगा अपनी ताकतनू पछानू, एक निमानी तीली जंगलनू स्वाब ना सकदी है तु अड़े विच मानव जाती तड़क दी है, ततियां तवियां ते बैठन दा तु अनू अब्यास है चान्दनी चौक तु अड़े सिरानाल ही उसरेया है ताडियो ते कवियो, तुसी शही दादी मेमा गौनी है, तांके अजाद बुलबुला चैक सकन कौम नू टोयां विच्चों बार कटो, ओ इतिहास गाओ, जिसनाल लोक खला उत्रवान, ते चर्खडियां ते चड़नली त्यार हो जान ते मिध्या होया पंजाब, ते कुछली होई कौम, सिर उच्चा करके खलो सके तो अड़े साजां विच्चों वैन नहीं, ललकारा निकलनियां चाई दिया हन, तोलकियां दी था नगारे सुनाई देनें चाई दे हन तो अडियां सुरां अगदियां लाटां ते असमान दियां बिजलियां बन जानियां चाई दियां हन ताके तो अडियां लमियां हेकां कुर्बानियां लई लोकां दे दिलां विच चापार देन दुश्मन ने सोच के वियोंत के गुथी उल जाई है ओ हाथ जो कातल बने हन, ओ आज कट दिते जानगे, तुसी कौम दियां तरकाणां वेच दुपेरां बनके चमकना है, तानवाद. सही पाशा चीनी फिलासफर, कनफ्यूशियस नू पुछया गया, जे तु अनू राजकरन दे जिम्मेवारी दिती जावे, तकी करोगे? कनफ्यूशियस ने क्या सी, सब तु पहला में लोकाँ दी पाशा नू दुद्रुस्त करांगा. इस सुत्तरनल सुननवली हैरान हुए, पर कनफ्यूशियस ने क्या, जे पाशा सही ना हुवे, ता शब्द सही अर्थ नहीं दन्दे. जे अर्थ सही समझ ना हुण, ता कारज सही नहीं उन्दा. जे कारज सही ना हुवे, ता सिप्टे नतीजे सही नहीं निकल दे. ते नैतिकता दे पक्खों पतन हुण दे. इन साफ लडखडा जान दे, चरित्तर विगड जान दे, गडबडी मच जान दी है, प्रिष्टाचार फैल दे. लोग कानू समझ नहीं पैंदी क्यों की करन ते की ना करन. इस नाल अराजकता फैल दी है, ते देश गुलाम हो जा पैड़ी पाशा ना किवल अपने आप विच एक कुरीती है, इस सारियां राजनी तक समाजिक ते आर्थिक कुरीतियां दी जडवी है. तानवाद